Vector product या Cross Product. डॉट में क्या बताया गया? डॉट में कहा गया अगर ए और बी दो vector हैं, उनके बीच एंगल थीटा है, तो उनका डॉट प्रोडक्ट होता है ए डॉट बी, और जिसकी वैल्यू क्या होती है? Mod A into mod B cos theta. ये जो वैल्यू निकलेगी वो कैसे निकलेगी? स्केलर क्वांटिटी निकलेगी। अब बात कर जा रहे हैं vector प्रोडक्ट में, तो लिखिए if A and B are two vectors, if A and B are two vectors and theta is the angle between these vectors, and theta is the angle between these vectors, then, then their cross product or vector product, their cross product or vector product is given by, अब जरा देखने की कोशिश करिए, हमने कहा ए क्रॉस बी ऐसे लिखा जाएगा और इसका फार्मूला होता है मॉड ऑफ ए। बहुत ध्यान सुनना क्योंकि डॉट प्रोडक्ट से ये टफ होता थोड़ा सा, निकालने का तरीका भी इसका टफ है। Mod A into mod B into sine theta, ये आपका Cross Product निकालने का तरीका है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि भाई आपने कहा ये vector प्रोडक्ट है, मतलब जो प्रोडक्ट करने के बाद में रिजल्ट आएगा वो vector क्वांटिटी होगी। भाई मॉड ए निकालेंगे तो कुछ वैल्यू मिलेगी ना, मॉड बी वैल्यू मिलेगी, साइन थीटा कुछ वैल्यू मिलेगी, तो ये कुछ वैल्यू मिल रही है ना, और वैल्यू बोले तो स्केलर वैल्यू 1 2 3 4 5 15 16 ऐसे कुछ मिलेगा, तो इसमें vector क्या हो गया? तो हमने पढ़ा है किसी मैग्नीट्यूड को अगर vector में कन्वर्ट करना हो तो कैसे कन्वर्ट करते हैं। किसी मैग्नीट्यूड को अगर vector में कन्वर्ट करना हो तो हम कैसे उसको vector में कन्वर्ट करते हैं, उसके लिए पूरा चैप्टर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। हाँ, एक चीज पढ़ाई गई थी यूनिट vector. यूनिट vector क्या था? ऐसा vector जिसका मैग्नीट्यूड 1 होता है, और उसका फॉर्मूला बताया गया था कि किसी भी vector को अगर मॉड ऑफ द vector से डिवाइड कर दीजिए तो आपको क्या मिल जाता है? Unit vector. अगर इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करो जरा, तो vector A is equal to mod of A into unit vector. जरा इस टॉप, इस कंसेप्ट को पकड़ने की कोशिश करिए। किसी मैग्नीट्यूड को अगर यूनिट vector से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो vector क्वांटिटी मिल जाएगी। मतलब इसकी जो भी डायरेक्शन है vector ए के, उस डायरेक्शन के मैग्नीट्यूड, उस डायरेक्शन के यूनिट vector से उसके मैग्नीट्यूड को मल्टीप्लाई करो तो vector मिल जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ए क्रॉस बी की जो भी डायरेक्शन होती है उसके यूनिट vector से अगर मल्टीप्लाई कर दें इसको तो क्या मिल जाएगा आपको?
ये vector क्वांटिटी मिल जाएगी। तो इसकी डायरेक्शन निकालने का तरीका समझिएगा, इसकी जो डायरेक्शन होती है वो हमेशा ए और बी के परपेंडिकुलर होती है, ध्यान रखिएगा। It is always perpendicular to A and B both. तो परपेंडिकुलर vector को हम लिखते हैं एन से, नॉर्मल vector, तो हम इसमें एन कैप से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब हम यूनिट vector से मल्टीप्लाई कर देंगे इस पूरी वैल्यू को, तो क्या बन जाएगा, vector क्वांटिटी बन जाएगी, मिल गई vector क्वांटिटी। तो एन कैप यहाँ पर क्या है, तो आप कहेंगे n cap is the unit vector. N cap क्या है, ये यूनिट vector है perpendicular to A and B both, A और बी के दोनों के परपेंडिकुलर। अभी हम एग्जांपल देके समझाएंगे कि एक्चुअली में इसका जो रिजल्टिंग वैल्यू होती है वो उन दोनों के परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। नोट करिए इसको। अब जरा इसकी डायरेक्शन निकालने का तरीका समझ लीजिएगा, निकालते कैसे हैं, जरा सावधान। ए और बी दो vector हैं, ए की डायरेक्शन में अपनी राइट हैंड की हथेली को फैलाइए ऐसे, ए की डायरेक्शन में, और जिधर बी की डायरेक्शन है उधर ये उंगली को मोड़िए, ये वाली उंगली, तो जिधर अंगूठा होगा वो इसके रिजल्टिंग की डायरेक्शन होगी, ठीक है। और इसकी डायरेक्शन होती है वो ए और बी दोनों के परपेंडिकुलर होती है। अगर ध्यान से देखिए, हथेली के परपेंडिकुलर अंगूठा भी है और इस उंगली के परपेंडिकुलर भी अंगूठा है, ठीक है। वो जब कोई एग्जाम्पल आएगा तब समझ में आएगा। अब जरा एक नोट समझ लीजिएगा, नोट, ये क्वेश्चन वन का जरा दोनों तरफ मॉड ले लीजिए। जब ट्वेल्थ क्लास में आप जाएंगे, अगर जाएंगे तो वहाँ पर <laughs> vector का कंसेप्ट बहुत भयंकर रूप से पूरा से पूरा मैथमेटिक्स में टॉपिक है vector. देखिए, अगर दोनों तरफ मॉड ले लीजिए आप, A cross B is equal to हमने क्या बताया, mod of A into mod of B into sine theta into n cap, दोनों तरफ मॉड लगा दीजिए। ये नोट यहां लिखिए, लगा दिया मॉड। तो यानी कि mod A cross B is equal to, जरा ध्यान से समझिएगा, ये तो ऑलरेडी मॉड है तो उस मॉड से मतलब ही नहीं है, ये भी मॉड है, साइन थीटा भी कोई ना कोई वैल्यू होगी, तो मॉड किस पे लगेगा, एन कैप पे, और एन कैप का मॉडुलस वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो ये काम खत्म, तो ये हो जाएगा आपका mod A into mod B into sine theta, यानी mod A into mod B sine theta को क्या लिखा जाता है, मॉड ए क्रॉस बी। यानी कि अगर इक्वेशन वन को देखें बाई इक्वेशन वन, तो यहां से लेकर के यहां तक हम कह सकते हैं कि मॉड ए क्रॉस बी लिखा हुआ है। यानी कि इक्वेशन वन से हम कह सकते हैं कि A cross B is equal to mod A cross B into n cap. तो एन कैप की वैल्यू क्या निकलेगी यहां से, A cross B upon mod of A cross B. ये एन कैप निकालने का तरीका होता है, ठीक है, नोट करो। देखिए इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, तो हम डॉट से इसको जोड़ेंगे। डॉट प्रोडक्ट में पढ़ाया गया था कि अगर हम ए डॉट बी कर दें तो ए डॉट बी की वैल्यू बी डॉट ए के इक्वल होती है। इसका मतलब इस प्रॉपर्टी को क्या कहते हैं, ये प्रॉपर्टी क्या कहलाती है, कम्यूटेटिव लॉ। थोड़ा सा आँख कान को खोल करके बताया ना कि थोड़ा सा दिमाग को लिए क्या बताया गया था। तो vector product कम्यूटेटिव नहीं होता है, it is not commutative, it is not commutative, commutative ये कम्यूटेटिव नहीं होता है। क्यों नहीं होता भाई? देखिए अगर मैं ए क्रॉस बी निकालता हूं तो फार्मूले के हिसाब से क्या फॉर्मूला होता है कि mod of A into mod of B into sine theta into n cap. जब हम ए क्रॉस बी लेते हैं तो angle between A and B होता है। एंगल नापने का तरीका क्या होता है कि ए से एंगल नापिए और बी की तरफ जाइए। मान लीजिए दो vector हैं, ये ए vector है, ये बी vector है, तो आप ये ए से नापिए और बी की तरफ जाइए। और अगर आपने बी क्रॉस ए निकाल दिया तो यहां भी आएगा mod of A into mod of B sine, तो आप बी से नापिए और ए की तरफ जाइए। तो अगर आप इधर से जाते हैं एंटी क्लॉकवाइज तो ये एंगल कितना आएगा, और अगर आप यहीं से जाते हैं उल्टा तो एंगल नेगेटिव हो जाएगा। दोनों केस है। अगर आप इधर से जाते हैं तो एंगल तो पॉजिटिव रहेगा, लेकिन एंगल कितना हो जाएगा, थ्री सिक्सटी माइनस थीटा। तो यहाँ हम साइन थीटा को क्या ले सकते हैं, माइनस का थीटा और इंटू एन कैप, और साइन माइनस थीटा होता है माइनस साइन थीटा, ये ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ाया जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका minus mod of A mod of B into sine theta into n cap, ये बी क्रॉस ए। यानी कि आपने क्या देखा कि ये जो स्केलर, जो vector प्रोडक्ट है वो कॉम्यूटेटिव नहीं होता है। यानी आपने क्या देखा, it means that is A cross B is not equal to B cross A, ये इक्वल नहीं होता है। और किसके इक्वल होता है, तो आप कहेंगे निगेटिव हो जाता है। यानी ए क्रॉस बी अगर है और अगर बी क्रॉस ए है और दोनों के इक्वल करोगे दे विल बी नेगेटिव। तो ये पहला तो प्रॉपर्टी है कि ये कॉम्यूटेटिव नहीं होता, ठीक है। दूसरी इसकी प्रॉपर्टी ये है कि जो इस, अ, vector प्रोडक्ट है वो डिस्ट्रीब्यूटिव होता है। Vector product is distributive, product is distributive, distributive rule का फॉलो करता है। मतलब अगर हम A cross B plus C की बात करें, तो सिंपली हम ने वो तो होता ही है, तो प्लस ये इस रूल को फॉलो करता है, इसको प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, स्टेटमेंट याद कर लीजिएगा। तीसरी बात, अगर थीटा 90 डिग्री हो, थीटा 90 डिग्री मतलब vector ए, ये साइन क्या कहलाता है, ये साइन क्या कहलाता है, परपेंडिकुलर टू बी। अगर मान लिया ये दो vector परपेंडिकुलर हों और आपसे ए क्रॉस बी निकालने की बात करें तो ये आएगा mod of A into mod of B into sine 90 into N cap, यानी ये आपका mod of A into mod of B into N cap हो जाएगा। तो ये आपका ए क्रॉस बी है। या अगर हम दोनों तरफ मॉड ले लें तो मॉड ए क्रॉस बी की value mod A into mod B आ जाएगी, क्योंकि एन कैप का मॉड क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो ये दूसरी प्रॉपर्टी हो गई। अगली प्रॉपर्टी हो गई है, हाँ यहाँ ए क्रॉस सी होगा, ठीक है। तो ये तीसरी प्रॉपर्टी हो गई। ये कह रहे हैं कि if two vect, if A and B are, A and B are parallel और एंटी पैरेलल। अगर मैं पैरेलल या एंटी पैरेलल कहता हूं तो क्या कह रहा हूं, दोनों के बीच के एंगल के बारे में बात कर रहे हैं ना, तो थीटा कितना हो जाएगा, यानी कि इट मीन्स दैट इज कि थीटा या तो 0 डिग्री होगा या 180 डिग्री होगा। तो दोनों ही केस में साइन 0 की वैल्यू क्या होती है, 0 होती है, और साइन 180 की भी 0 होती है। तो दोनों ही केस में अगर हम ए क्रॉस बी निकालेंगे तो क्या निकलेगा, 0 vector में निकलेगा, क्योंकि vector क्वांटिटी निकलनी है ना, तो ए क्रॉस बी 0 होता है, 0 vector, क्योंकि यहाँ पर साइन 0 आएगा या साइन 180, दोनों की वैल्यू 0 होती है। अगली प्रॉपर्टी कहते हैं अगर स्केलर प्रोडक्ट आप सॉरी vector प्रोडक्ट निकालें by itself, vector product of a vector, vector product of a vector with itself. अब मैं स्टेटमेंट पूरा बाद में कंप्लीट करूंगा। अगर किसी vector का vector प्रोडक्ट उसी के साथ करिए तो बताइए दोनों के बीच एंगल कितना होगा, 0, और साइन 0 की वैल्यू 0, तो यानी कि ये जो vector प्रोडक्ट आएगा वो 0 होगा। अब 0 नहीं लिखेंगे, आप लिखेंगे 0 vector, क्योंकि वैल्यू कैसी मिलने वाली है, vector, 0 vector, या इसको नल vector कहते हैं, नल vector, यानी ए क्रॉस ए की वैल्यू जीरो vector आती है। ठीक है, नोट करिए। अब हम बात करने जा रहे हैं कि, अ, vector product of the orthogonal, vector product of, vector product of orthogonal unit vectors. Orthogonal unit vectors क्या होते हैं? आर्थोगोनल यूनिट vector क्या होते हैं, किनको कहते हैं हम? मैं यूनिट की बात नहीं करूं, मैं आर्थोगोनल की बात कर रहा हूं। आर्थोगोनल यूनिट vector किन्हें कहते हैं? कुछ नाम था, कुछ इंडिकेशन था उसका। आई जे के नहीं याद है? आई जे के को कहा जाता है। तो इनका कैसे निकालेंगे जरा समझिएगा। इसका पहला पार्ट हम लेते हैं। अगर मुझे आई क्रॉस आई निकालना, जरा सावधान, थोड़ा टेक्निकल चीज मैं बता रहा हूं। आई क्रॉस आई, आई और आई के बीच एंगल कितना होगा, और यहां पर साइन आने वाला है, और साइन जीरो की वैल्यू, यानी आई क्रॉस आई की वैल्यू क्या आएगी? जीरो। जे क्रॉस जे की वैल्यू क्या आएगी? जीरो। के क्रॉस के की वैल्यू क्या आएगी? जीरो। यानी Cross Product में अगर आपको सेल्फ आई और आई का और जे और जे का और के और के क्रॉस करना हो तो वैल्यू क्या आ जाएगी? जीरो। डॉट में वन आती थी। लेकिन अगर अब जरा यहां लफड़ा है, अगर आई क्रॉस जे आप करेंगे तो फार्मूला क्या होता है? आई और जे के बीच एंगल कितना होता है? तो फार्मूला होता है कि mod of I into mod of J into sine 90, और इसके साथ एन कैप से मल्टीप्लाई करते हैं ना। एन कैप क्या होता था? Unit vector perpendicular to A and B both. तो इसका होता है यहाँ यूनिट vector निक-, लिखना है जो आई और जे के परपेंडिकुलर हो। आई एक्स एक्सिस होता है और जे वाई एक्सिस के अलांग होता है। एक्स और वाई दोनों के परपेंडिकुलर कौन? और जेड एक्सिस के अलांग यूनिट vector क्या? जेड एक्सिस के अलांग यूनिट vector क्या होता है? के होता है ना। तो इसकी वैल्यू आपकी के कैप हो जाएगी। मॉड आई की वैल्यू मॉड जे ने खुद नहीं कंफर्म है कि मॉड आई क्या चीज होती है। आई यूनिट vector है, उसका मॉड क्या होता है? वन। मॉड जे की वैल्यू साइन 90 की वैल्यू, तो ये के आएगी केवल, यानी आई क्रॉस जे की वैल्यू क्या हो जाएगी? के कैप। तो जहां पर आई क्रॉस जे आएगा वहां क्या लिखेंगे हम? के कैप। अब अगर आपने जे क्रॉस आई कर दिया, अब देखो जे क्रॉस आई में क्या करेंगे, अभी हमने कहा आई क्रॉस जे और जे क्रॉस आई अलग अलग होता है, तो ये माइनस के कैप हो जाएगा, वैल्यू निगेटिव आएगी। अब ये कैसे आएगी दो तरीके से बताते हैं, देखो ध्यान से। ये एक्स एक्सिस होती है, ये वाई एक्सिस होती है और ये जेड एक्सिस होती है, परपेंडिकुलर से बाहर की तरफ। अब इसमें बनाया नहीं जा सकता, ठीक है। जब हम आई क्रॉस जे की डायरेक्शन देखेंगे तो आई क्रॉस जे की डायरेक्शन देखने का तरीका क्या बताया गया है, ए क्रॉस बी की डायरेक्शन देखने का तरीका क्या था कि आप अपने राइट हैंड की हथेली को ए की तरफ करिए, यानी राइट हैंड की हथेली को आई की तरफ करिए। भाई आई इधर है ना, एक्स के अलोंग इधर आई है ना, और इधर जे है, हैं? तो देखिए राइट हैंड की हथेली को हमने किधर किया, आई की तरफ कर दिया। अब जे ऊपर की तरफ है तो उंगली किधर मोड़ेंगे आप, जे मुड़ गया, या अंगूठा परपेंडिकुलर बाहर की तरफ आ रहा है। ये राइट हैंड तुम्हें दिख रहा है, तुमको राइट हैंड क्या होता है, राइट हैंड जिससे खाना खाते हैं और जिससे नहीं खाते हैं वो लेफ्ट, ज़्यादातर लोगों का। देखिए इधर हमने क्या कहा, राइट हैंड की हथेली को किधर करेंगे, आई की तरफ, और उंगली वाली किधर मोड़ेंगे, जे की तरफ। तो अंगूठा किधर आ रहा है, बाहर की तरफ है परपेंडिकुलर, और बाहर की तरफ जेड एक्सिस होता है, इसलिए जेड एक्सिस के अलांग जो यूनिट vector है उससे मल्टीप्लाई किया गया। ठीक है, यहाँ पे आइए, जब जे क्रॉस आई करेंगे तो क्या करेंगे, जे की तरफ क्या करेंगे हम, हथेली को करेंगे ना, तो जे की तरफ हथेली को कर दिया। अब ये उंगली किधर मुड़ेगी, एक्स की तरफ, तो क्या एक्स इधर है, तो हम क्या करें, हथेली से तोड़ दें हम इसको, तो हम ऐसे करेंगे ना। अब देखिए हथेली अभी भी तो जे की तरफ है, उंगली एक्स तरफ है, अंगूठा किधर जा रहा है, ये माइनस जेड एक्सिस होगी ना। अगर बाहर की तरफ प्लस जेड एक्सिस है तो अंदर की तरफ, इसलिए माइनस के से मल्टीप्लाई किया गया है। अब आप कहेंगे इस तरीके से कहाँ तक याद करेंगे हम, कि क्योंकि आई क्रॉस जे कुछ केवल आई क्रॉस जे की बात थोड़ी हो रही है, I cross J, J cross I, J cross K, K cross I, same multiply तो जीरो हो जाएगा ये वाला, लेकिन ये तो याद करना पड़ेगा ना। तो इसका तरीका क्या होता है, देखिए तरीका ये है कि आप एक सर्कल बना दीजिए, इस सर्कल में एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज जिधर आप चाहें उधर आई जे के लिख दीजिए। चूंकि एंगल एंटी क्लॉकवाइज मेजर होता है तो इसमें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तीन एरो बना दीजिए, बना दिए, और इसमें लिख दीजिए आई, दूसरे एरो के सामने जे, तीसरे एरो के सामने के। जरा समझने की कोशिश करो, जब एरो की तरफ चलना शुरू करोगे आई क्रॉस जे क्या मिलेगा, जे क्रॉस के क्या मिलेगा, आई, के क्रॉस ए क्या मिलेगा, जे। अगर एरो से उल्टा चलना शुरू करोगे J cross I minus K, I cross K minus J, K cross J minus I. ठीक है, एरो की तरफ चलोगे तो अगला नंबर मिलेगा पॉजिटिव, एरो से उल्टा चलोगे तो निगेटिव मिलेगा। तो यानी कि अगर यहाँ पर आपसे कह दिया जाए आई क्रॉस जे हो गया, अगर आपसे कहा जाए जे क्रॉस के होगा तो आप जे क्रॉस के क्या आएगा, आई। आपसे कहा जाए के क्रॉस आई क्या होगा, तो के क्रॉस आई क्या होगा, जे। और उल्टा चलिए, आई जैसे उल्टा इधर कर चलेंगे आप, के क्रॉस जे क्या आएगा, माइनस का आई। तो इस तरीके से आप सर्कल बना लेंगे जहां भी आप निकालेंगे वैल्यू। नोट करिए इसको। एक vector ए दिया गया है, ए वन, ये vector नहीं है, ये एरो ऐसे लगा रहे हैं हम केवल। ए वन आई, वो कैप अपने आप आए, A two J plus A three K. और एक vector बी दिया गया है, B one I plus B two J plus B three K. और आपसे कहा गया है कि भैया ए क्रॉस बी निकालिए। देखिए हमने ए क्रॉस बी कहा है, ए क्रॉस बी में आप mod A mod B sine theta ना लगा देना, आपसे थीटा नहीं पूछा गया है। जैसे हमने कहा था अगर ए डॉट बी निकालना है तो आप ए डॉट बी निकालिए, आप mod A mod B cos theta मत लगाइए। Mod A mod B cos theta तब लगाएंगे जब आपसे एंगल बिटवीन द vector की बात करें। तो पहले ए की वैल्यू रखिए उठा करके, A one I plus A two J plus A three K cross B one I plus B two J plus B three K. जरा सावधान, अगर हम इसको ब्रैकेट खोलने की कोशिश करें तो हम देख रहे हैं कि A one B one I cross I आएगा, A one B two I cross J आएगा, A one B three I cross K आएगा, ऐसे तो मल्टीप्लाई होगा तो आई क्रॉस आई जीरो होगा। फिर I cross J I cross K को आपको बनाना पड़ेगा सर्कल। तो इसको निकालने का एक सिंपल सा तरीका होता है, जैसे आपने नाइन टेंथ में साइमल्टेनियस इक्वेशन सॉल्व करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड पढ़ा होगा। एक तीन मेथड थे, एक एलिमिनेशन मेथड, एक सब्स्टिट्यूशन मेथड, एक क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। उसी तरीके से यहाँ एक होता है डिटर्मिनेंट। तो हम करते क्या हैं, जैसे मैट्रिक्स पड़ी है वैसे यहाँ पर दो स्ट्रेट लाइन खींच लेते हैं ऐसे, ये डिटर्मिनेंट बनने जा रही है। ऊपर लिख देंगे आई जे के, थोड़ी थोड़ी दूर पर ऐसे कॉलम के रूप में। फिर यहाँ पे आई का जो कोफिशिएंट है आई के नीचे, जे का कोफिशिएंट जे के नीचे और के का के के नीचे, तो आएगा A one A two A three B one B two B three, ये लिख दिया जाएगा। ये जो हमने बनाया है ना, इसको कहा जाता है डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट इसका पूरा ब्रीफ स्टडी जो है पूरे मैथमेटिक्स में इंटरमीडिएट कराई जाएगी। अभी फिलहाल यहाँ केवल इसको एक्सपेंड करना सिखाया गया है। अब इसको एक्सपेंड करना थोड़ा सा खतरनाक है, तो एक तो हम इसको एक्सपेंड करेंगे थोड़ा सा लेंदी, जिससे कि समझ में आ जाए। मैट्रिक्स टाइप की नहीं लग रही है, लेकिन मैट्रिक्स से है नहीं। ये क्या कहलाता है, रो, पहली row, second row, third row, ये पहला कॉलम, दूसरा कॉलम और थर्ड कॉलम। इसको एक्सपेंड करने का तरीका देखिएगा। हम इसको फर्स्ट रो के लांग खोलते हैं, तरीका समझिएगा। हम पहले यहाँ लिखेंगे आई, लिख दिया आई, जब आई लिख देंगे तो आई किस रो में है, <clears throat> किस कॉलम में है, तो हम फर्स्ट रो हटा देंगे मन में, ऐसे ना रब कर देना, पता लग कहीं लियो हटा दिया, ये हटा दिया, अब क्या करेंगे, तो फर्स्ट रो मन में हटा देंगे, इसको ऐसे नहीं हटाएंगे, आई जे के हम फर्स्ट रो हटा देंगे और फर्स्ट कॉलम हटा देंगे, यानी आई जिस रो में है वो गायब हो जाएगा, उसको छुपा दीजिए, और जिस कॉलम में उसको छुपा दीजिए, ये बचेगा इतना। तो इसको हम छोटी सी डिटर्मिनेंट बना के लिख देंगे, A, A two A three, A two A three, B two B three. ये बात समझ में आई इतनी? आप किसके पास पहुंचेंगे, तो ये आई हमने प्लस में लिखा है तो जे माइनस में लिखा जाता है, पहला प्लस फिर दूसरा माइनस, उसका रीजन अभी हम बता रहे हैं। अब देखो जे किस रो में है, सेकेंड रो में है, किस रो में है, किस कॉलम में है, तो फर्स्ट रो को छुपा दीजिए, सेकेंड कॉलम को छुपा दीजिए, क्या बचेगा, A one A three B one B three, तो ये बचेगा A one A three B one B three. फिर पहुंचे इसके पास तो प्लस लिखेंगे के, के किस रो में है, फर्स्ट रो को हटा दीजिए, थर्ड कॉलम को हटा दीजिए, क्या बचेगा, A one A two B one B two, ये लिख दिया आपने, ठीक है। पहुंचिए यहां तक। अब देखो इसको कैसे एक्सपेंड करेंगे, देखिए आई लिखेंगे, इसके बाद इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे, पहले इधर ही करेंगे, फिर माइनस करके इसका इससे करेंगे, तो क्या आएगा, A two B three minus B two A three. फिर यहाँ पहुंचेंगे, माइनस का जे हो गया, इसका इससे मल्टीप्लाई होगा, A one B three, A one B three minus B one A three plus का के करेंगे तो आएगा A one B two minus B one. ये पकड़ में आया तरीका। अब जरा इस तरीके में इस वाले स्टेप को हम ओमिट कर देंगे। ओमिट जानते हो ना इंग्लिश में किसे कहते हैं? हाँ, ओ मिट, ओ माने ओ मिटा दो, ओमिट हो गया, इसीलिए बनाया गया होगा। सुनो ध्यान से, हम करेंगे क्या, आई लिखेंगे, हम लिख दिया। अब आई को छुपा दो और इसको छुपा दो, इसका इससे मल्टीप्लाई कर दो, माइनस इसका इससे मल्टीप्लाई कर दो, हो गया, ये स्टेप आ गया। फिर माइनस का जे लिखा, जे को छुपा दीजिए फर्स्ट रो को और सेकंड कॉलम को, तो A one B three minus B one A three ये आ गया। प्लस का क्या लिखेंगे, रो हटाओ कॉलम हटाओ, A one B two minus B one A two, तो डायरेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको लगे कि ये कंफ्यूजन हो सकता है तो एक स्टेप बढ़ा दीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका ए क्रॉस बी को एक्सपेंड करने का तरीका है, नोट करिए। देखिए क्रॉस प्रोडक्ट के कुछ एग्जाम्पल हैं। पहला तो टॉर्क का एग्जाम्पल है, टॉर्क।
टॉर्क का फार्मूला हमने क्या पढ़ा है, जिसको मोमेंट ऑफ फोर्स कहते हैं, उसको यहाँ टाउ से लिखा जाता है। फॉर्मूला होता है आर क्रॉस एफ, ये टॉर्क का फार्मूला होता है, टाउ, टी ए यू। देखिए जनरली हमने जो टेंथ लेवल पढ़ा है उसमें हमने कहा कि कोई भी बॉडी है, मान लीजिए ये, ये इस पॉइंट पे इसको हमने ऐसे कील गाड़ के ऐसे फिक्स कर दिया, ठीक है, जैसे समझ लीजिए पहले आप, और यहाँ से फोर्स लगाया हमने, तो जब यहाँ फोर्स लगाओगे तो बॉडी ऐसे घूमेगी ना इसके चारों तरफ, तो ये फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन है और ये आर है, तो आपने पढ़ा एफ इंटू आर, ये टॉर्क होता है, ये मोमेंट ऑफ फोर्स होता है, ये हमने टेंथ में पढ़ा है। अब चूंकि vector की बात कर रहे हैं तो इसको टाउ से रिप्रेजेंट करेंगे आर क्रॉस एफ से, ठीक है। अच्छा, अब हम दिखाना ये चाहते हैं कि जो टाउ की डायरेक्शन होगी और आर और एफ दोनों के परपेंडिकुलर होगी। आर माने ये आपका एक्सिस ऑफ रोटेशन। अब देखो ध्यान से, ये हमारे पास एक ये घूम रहा है ना, टॉर्क का मतलब होता है कोई चीज़ घूम रही हो। टॉर्क का मतलब क्या होता है? अगर आपसे पूछा है कि टॉर्क है किस बला का नाम, अगर किसी बॉडी पे आप फोर्स लगाइए और फोर्स लगाइए और बॉडी लीनियरली ऐसे डिस्प्लेस हो जाए, तो जो आपने फोर्स लगाया है उसका नाम फोर्स होगा। बोले हैं लगाया ही फोर्स है। लेकिन अगर आपने फोर्स लगाया और उस फोर्स के लगाने से बॉडी रोटेट हो जाए तो उसी फोर्स को हम क्या कहते हैं, टॉर्क। और देखिए ये जो ये जो ये ऐसे खोल रहे हैं ना, वैसे फोर्स लगा रहे हैं, ये फोर्स की डायरेक्शन है और ये आर है इसका। अब देखो ध्यान से, हमने क्या कहा टॉर्क निकालने के लिए, ये इसकी आर है ना, ये आर, तो आर की डायरेक्शन में आप क्या करेंगे, हथेली कर दिया, फोर्स इधर लग रहा है ना, तो ऐसे अंगूठा मोड़ा, उंगली मोड़ी, अंगूठा किधर है, तो नियमतः टॉर्क की डायरेक्शन क्या होनी चाहिए, इधर सामने कैमरे के नहीं आए, ये, ये खुल रहा है ना, इस ऐसे, अभी हम खोल नहीं रहे हैं, यानी इस पर फोर्स लगा रहे हैं तो ये घूम रहा है ना, तो हमने कहा फोर्स लगाएं, अगर घूमे तो उसी फोर्स को क्या कहते हैं, टॉर्क। ये तो टॉर्क की फिजिकल मीनिंग है, लेकिन वैसे हमने क्या कहा, आर की डायरेक्शन में आप क्या करिए अपनी हथेली को, ये आर है ना, line of action, line of action मतलब सॉरी क्या कहेंगे, एक्सिस ऑफ रोटेशन, तो इधर आर कर दिया, फोर्स ऐसे लगा रहे हो ना आप ऐसे, तो आप अपने हथ उंगली को ऐसे मोड़ोगे, अंगूठा किधर है, अगर इसमें फोर्स लगाते जाओ तो ये, ये, ये जो डब, ये ढक्कन किधर जा रहा है, यही तो जा रहा है। अच्छा, अगर इसको बंद करो तो बंद में ऐसे फोर्स लगाओगे तो आर की डायरेक्शन में कर दिया हमने हथेली, और एफ कैसे मोड़े अपनी उंगली को, तोड़ दें तो हथेली उल्टी कर दें, और ऐसे फोर्स की डायरेक्शन में उंगली मोड़ा, अंगूठा किधर है और ये ढक्कन किधर बंद हो रहा है, नीचे की तरफ, ठीक है। तो ये मतलब होता है कि यानी कि जो टाउ की डायरेक्शन है और आर, आर और एफ के दोनों के परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। एक होता है, दूसरा होता है एंगुलर मोमेंटम, ये इसका एग्जाम्पल है, ये अगले चैप्टर में पढ़ाया जाएगा, एंगुलर मोमेंटम।
इसको लिखते हैं R cross P, R cross P, moment of the linear momentum. ये एल से डिनोट होता है, किसी किसी बुक में जे लिखा हुआ है, कैपिटल जे। इसके बारे में आप नहीं जानते, ये आगे चैप्टर में पढ़ाया जाएगा, एंगुलर मोमेंटम। तीसरा होता है, मालूम ही नहीं तो काहे के लिए, जब पढ़ाया जाएगा तब बताया जाएगा। अच्छा, इसका एक और थोड़ा समझ लीजिएगा, इसका एक ज्योमेट्रिकल मीनिंग है, उसको समझ लीजिएगा, एक नोट करके लिख लीजिएगा। ये एक पैरेललोग्राम है, दिख रहा पैरेललोग्राम, ये सब मैथ में पढ़ाया जाएगा, यहाँ फिजिक्स में ज़्यादा मतलब इससे है नहीं। और ये पैरेललोग्राम की दो एडजेसेंट साइड्स हैं, अगर ये एडजेसेंट साइड्स ए हो और ये एडजेसेंट साइड्स बी हो और आपको इसका एरिया निकालना हो, तो एरिया पैरेललोग्राम जो होता है, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम ऐसे लिखेंगे ना, ए क्रॉस बी होता है, ये ध्यान रखिएगा। अच्छा ये बताइए, ए क्रॉस बी निकालने पे जो वैल्यू निकलेगी वो vector क्वांटिटी हो गया स्केलर क्वांटिटी? मतलब तब से हम गधे की तरह चिल्ला रहे हैं कि ये vector प्रोडक्ट पढ़ाएंगे तो vector प्रोडक्ट पढ़ा रहे हैं और आप बता रहे हो स्केलर होगी, ठीक है। ए क्रॉस ये मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है, ये ए क्रॉस बी निकल रहा है, तो vector होगा स्केलर होगा, यानी कि area is a vector quantity. Area कैसी क्वांटिटी होती है? ये क्लास ट्वेल्थ में कंसेप्ट यूज किया जाएगा फिजिक्स में एक जगह कि area is a vector quantity. तो आपको बताया जाएगा आपने इलेवेंथ क्लास में बोले तब तो हम ऐसे बैठे रहे थे, वो पढ़ा रहे थे, हमने नोट कर लिया था। उन्होंने कहा vector क्वांटिटी का, अच्छा, उन्होंने कहा ट्वेल्थ पढ़ोगे तो हम कहा काहे कि इलेवेंथ भी याद करें, भूल गए। तो area is a vector quantity, और अगर वैल्यू निकालनी होगी तो हम मॉड लगा देंगे। तो ये आपका, अच्छा अगर मैं इसको ट्रायंगल बना दूं और एरिया ऑफ ट्रायंगल निकाल दूं, तो ये डायगोनल जो, ये जो डायगोनल है ये इसको हाफ पार्ट में बांटता है कि नहीं बांटता है? तो अगर हमको यहाँ से एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना हो तो कैसे निकालेंगे? हाफ ए क्रॉस बी निकाल के उसका क्या कर देंगे, मॉड कर देंगे, ठीक है। एक बढ़िया सी चीज, अगर आपसे साइन थीटा पूछें तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ए क्रॉस बी निकालना पड़ेगा, मत निकालिएगा। अगर वो साइन थीटा पूछे तो आप निकालिए एक A dot B, A dot B से साइन थीटा मिलेगा, क्या मिलेगा? ए डॉट बी जब करोगे तो कॉस मिलेगा ना वहां से, mod A mod B cos theta, तो वहां से कॉस निकाल लीजिएगा। और हम जानते हैं sine square theta plus cos square theta, वहां से साइन थीटा निकालिएगा, ठीक है। तो ये तरीका होता है, ये पूरा डिटेल है क्रॉस प्रोडक्ट या vector प्रोडक्ट का।